Om Prakash Puri OBE 18 अक्टूबर 1950 को पैदा हुए और 6 जनवरी 2017 को इस दुनिया से चले गए। एक बहुमुखी और सम्मानित भारतीय अभिनेता थे, जिनकी प्रतिभा की कोई सीमा नहीं थी। उनका शानदार करियर मुख्यधारा के व्यावसायिक Hindi cinema के साथ साथ Bengali, Kannada, अंग्रेजी, Punjabi, Gujarati, Telugu और Marathi फिल्मों सहित विभिन्न क्षेत्रीय उद्योगों तक फैला हुआ है। Puri ने दुनिया भर के दर्शकों को मंत्रमुग्ध करते हुए स्वतंत्र और कला फिल्मों के क्षेत्र में भी एक अमिट छाप छोड़ी। गहन लेखक समर्थित भूमिकाओं और हल्के फुल्के किरदारों के बीच सहजता से बदलाव करने की उनकी क्षमता ने उनकी असाधारण अभिनय क्षमता को दर्शाया। Puri की stardom की यात्रा प्रशंसा और मान्यता के साथ शुरू हुई। वह न केवल भारत में एक प्रसिद्ध अभिनेता थे, बल्कि उन्होंने अपने असाधारण प्रदर्शन के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी प्रशंसा हासिल की। Cinema में उनके योगदान को कई पुरस्कारों से सम्मानित किया गया, जिनमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए दो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार, दो Filmfare पुरस्कार और 1990 में भारत का प्रतिष्ठित Padma Shri शामिल हैं। 2004 में उन्हें ऑर्डर ऑफ द British के मानद अधिकारी की उपाधि से सम्मानित किया गया था। एम्पायर OBE को मनोरंजन के क्षेत्र में उनकी उत्कृष्ट उपलब्धियों के लिए। जो बात Om Puri को अलग करती थी, वह थी किरदारों में जान फूंकने की उनकी क्षमता, जो उन्हें प्रासंगिक और अविस्मरणीय बनाती थी। उनकी कुछ सबसे प्रतिष्ठित भूमिकाएं Aakrosh 1980, आरोहण 1982 और अर्ध सत्य उन्नीस सौ तिरासी जैसी फिल्मों में थीं, जहां उन्होंने जटिल और स्तरित पात्रों को चतुराई से चित्रित किया। श्याम बेनेगल और गोविंद निहलानी जैसे प्रशंसित निर्देशकों के साथ उनके सहयोग के परिणामस्वरूप सिनेमाई उत्कृष्ट कृतियां सामने आईं, जिन्होंने एक अभिनेता के रूप में उनकी अपार प्रतिभा और रेंज को प्रदर्शित किया। Puri की प्रतिभा केवल बड़े पर्दे तक ही सीमित नहीं थी। उन्होंने सदगति 1981 और तमस उन्नीस सौ सत्तासी जैसी समीक्षकों द्वारा प्रशंसित परियोजनाओं में अभिनय करके टेलीविजन पर भी महत्वपूर्ण प्रभाव डाला। इन टेलीविजन फिल्मों ने न केवल उनकी अभिनय क्षमता को उजागर किया, बल्कि सामाजिक रूप से प्रासंगिक मुद्दों पर भी प्रकाश डाला, जिससे एक सामाजिक रूप से जागरूक कलाकार के रूप में उनकी विरासत मजबूत हुई। जहां उनकी गंभीर भूमिकाओं को व्यापक रूप से सराहा गया, वहीं Puri ने जाने भी दो यारो उन्नीस सौ तिरासी और चाची 420 इंच उन्नीस सौ जैसी फिल्मों में कॉमेडी के लिए भी अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन किया, जहां उन्होंने अपनी त्रुटिहीन समय और बुद्धि का प्रदर्शन किया। तीव्र नाटक और हल्की फुल्की कॉमेडी के बीच सहजता से स्विच करने की उनकी क्षमता ने उन्हें सभी उम्र के दर्शकों के बीच पसंदीदा बना दिया। पुरी की प्रतिभा ने सीमाओं को पार कर उन्हें अंतर्राष्ट्रीय सिनेमा में कदम रखने के लिए प्रेरित किया। वह संयुक्त राज्य अमेरिका, पाकिस्तान और ब्रिटेन में गैर भारतीय प्रस्तुतियों में दिखाई दिए और वैश्विक दर्शकों पर अमिट छाप छोड़ी। 1990 के दशक में उन्होंने माई सन द फैनेटिक उन्नीस सौ सत्तानवे और comedy drama East is East 1999 जैसी फिल्मों में अपनी भूमिकाओं के लिए आलोचनात्मक प्रशंसा अर्जित की। ईस्ट इज ईस्ट में उनके असाधारण प्रदर्शन ने उन्हें अग्रणी भूमिका में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए प्रतिष्ठित बाफ्टा पुरस्कार के लिए नामांकन भी दिलाया, जो एक अभिनेता के रूप में उनकी अंतर्राष्ट्रीय प्रतिष्ठा का प्रमाण है। मनोरंजन उद्योग की चकाचौंध और ग्लैमर से परे Om Puri एक सशक्त व्यक्ति थे। अपनी कला के प्रति उनके समर्पण और विभिन्न पात्रों को प्रामाणिकता के साथ चित्रित करने की उनकी क्षमता ने उन्हें अपने साथियों और प्रशंसकों के बीच समान रूप से सम्मान दिलाया। वह सिर्फ एक अभिनेता नहीं थे, वह एक ऐसे कहानीकार थे जो अपने प्रदर्शन के माध्यम से असंख्य भावनाओं को जगाने की शक्ति रखते थे। Om Prakash Puri की विरासत महत्वाकांक्षी अभिनेताओं और फिल्म निर्माताओं को प्रेरित करती रहती है, उन्हें सिनेमा की परिवर्तनकारी शक्ति की याद दिलाती है। व्यावसायिक और कला सिनेमा के बीच की दूरी को पाटने की उनकी क्षमता के साथ साथ उनकी अंतर्राष्ट्रीय पहचान ने विश्व सिनेमा में बेहतरीन अभिनेताओं में से एक के रूप में उनकी स्थिति को मजबूत किया। जैसे ही उनकी उल्लेखनीय यात्रा पर पर्दा पड़ा, दुनिया ने एक सिनेमाई किंवदंती के खोने का शोक मनाया, लेकिन उनका काम जीवित है, फिल्म इतिहास के इतिहास में अंकित है, जो उनकी अद्वितीय प्रतिभा और स्थायी विरासत का प्रमाण है।